अभी आपने ये भी कहा कि साठ साल पहले जो वादा किया होगा किसी ने, वो भी आज मोदी जी पूरा कर रहे हैं।
मैं खुद, हमने इसका प्रेजेंटेशन किया था और युवा अचंभित हुए। मतलब बिहार में ऐसे बड़े-बड़े पुल, जब आदरणीय इंदिरा गांधी जी ने जहाँ पे जिस पुल का सिर्फ शुरुआत की थी, भूमि पूजन का बहुत बड़ा कार्यक्रम किया था, आवंटन पैसे के उस वक्त तीस करोड़ थे, फिर तीन हज़ार करोड़ हो गए, लेकिन कभी वहाँ का पुल ही नहीं बना। आज वो पुल बन रहा है, आज नहरों पे पुल बन रहा है, पानी लोगों तक पहुँच रहा है, हर घर जल जो बहुत सालों तक होना चाहिए था। आदमी रोटी कपड़ा मकान सिर्फ फिल्मों के नाम से न करते हुए आज अस्सी करोड़ लोगों तक जब अनाज पहुंचता है नॉन स्टॉप, उनके लिए अनाज पहुंचता है। अनाज कहीं एफसीआई के कोई गोदामों में तो सड़ता नहीं है या कोई बिचौलियाँ तो ले नहीं जाता है। आज वो बिचौलियों को बंद करके डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, डायरेक्टली आपके घर, सरकार आपके घर, सेवा आपके घर, समर्पण आपके तक, ये करना काम आसान नहीं था। एक सौ चालीस करोड़ जनता जब होती है एक देश में, लेकिन ये हमारे लिए, मैं सहज नहीं कहूँगी था, लेकिन जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इतनी कठिनाई में से भी ये काम सहज रूप से करते हैं तो ये हमारी जिम्मेदारी है।
अच्छा, हम बहुत बात आगे डिटेल में करेंगे आपकी सरकार के काम की, नौ साल की सब कुछ, लेकिन अभी जो ये जिस एक मुद्दे पर पूरा देश उद्वेलित सा है, उस पर आपकी राय मैं चाहता हूँ। मणिपुर में जो कुछ हुआ और वो जो वीडियो हमारे सामने आया, दो महिलाओं के साथ जो कुछ उसमें होता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है, इस पर विपक्ष बहुत आक्रामक भी है, आपकी सरकार से सवाल पूछे भी जा रहे हैं और मुझे लगता है आपको ऐतराज़ भी नहीं होना चाहिए क्योंकि वहाँ भी आपकी सरकार है, केंद्र में भी आपकी सरकार है। लेकिन ये कहा जा रहा है कि इन ये हाँ, यहाँ तक हालात आने दिए, इसकी जिम्मेदारी बीजेपी की है, क्योंकि सेंटर में भी आप हैं, स्टेट में भी आप हैं। जो हुआ वो तो खैर हमें दिख ही रहा है।
मणिपुर शर्मनाक बात हुई, इसी के लिए मुझे नहीं लगता ये कोई हम कांग्रेस पार्टी नहीं कि इससे हाथ खड़े कर दें या किसी और को सवाल पूछें। जो उन बेटियों के साथ हुआ, मुझे लगता है पहले प्रधानमंत्री होंगे जिन्होंने स्टेट का विषय तो बहुत सारे प्रधानमंत्री लॉ एंड ऑर्डर स्टेट का विषय करके बोल के छोड़ देते हैं, लेकिन ये पीड़ा जनता को हुई और इतनी पीड़ा प्रधानमंत्री जी को भी हुई। संसद जब सदस्य संसद का जब सत्र शुरू हुआ उसी वक्त उन्होंने ये विषय भी कहा और कहा कि सख्त के सख्त सज़ा इन सब पीड़ितों को जिन जिन्होंने तकलीफ दी उनको ज़रूर होगी। और मैं कल से कह रही हूँ कि मणिपुर सरकार पूरी तरह जो हो सके, मतलब उसके लिए साम दाम दंड भेद हो सके, हमारी बेटियों को जिसने इज्जत उतारी है उनकी, और जिस प्रकार से वीडियो हमने ये दिखाने की भी ज़रूरत नहीं, वीडियो इतना विचलित करता है, मैं खुद माँ हूँ, हम जो हो सके वो करेंगे और ऐसी सज़ा देंगे कि जो मणिपुर में हुआ है वो राजस्थान में कांग्रेस की सरकार कर रही है, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार कर रही है, पश्चिम बंगाल में दीदी की सरकार कर रही है, उनको भी एक प्रकार का उदाहरण दिखाएंगे कि बेटियों पे आप ऐसी नज़र नहीं दे सकते, कभी नहीं।
लेकिन ये वारदात ढाई महीने पुरानी है और उसकी तस्वीर आई केवल। अब लोग कह रहे हैं कि भाई ढाई ढाई महीने के अंदर आ, किसी को पता नहीं था क्या हुआ है वहां पर, वहां पर आज वो कल्प्रिट भी तब पकड़े जाते हैं, उनमें से भी दो ही लोग गिरफ्तार हुए हैं, जब वीडियो सामने आ जाता है तब तक कोई कार्रवाई नहीं।
चार लोग जी, आ, मैं ये नहीं कहूँगी चार हुए दस हुए।
चार हो गए,
देखिए मणिपुर की अभी स्थिति जो चल रही है हम सब जानते हैं मणिपुर की स्थिति किस रूप से, उसका इतिहास क्या है। मणिपुर को लेके मैं जब पूर्वोत्तर राज्यों के बारे में कहती हूँ, पहली बार पूर्वोत्तर राज्य भारत के मैप पे इकट्ठित दिखाई देते हैं। आप जानते होंगे, फिर से आप कहेंगे साठ साल पुराना आप क्यों कहती है, लेकिन पूर्वोत्तर राज्य कभी भी भारत का हिस्सा नहीं होते थे। कांग्रेस ने इस रूप, रूप से डिवाइड एंड रूल किया था पूर्वोत्तर राज्यों में कि पूर्वोत्तर राज्यों में कभी विकास नहीं हुआ, हर छोटे छोटे वहाँ के समुदाय हैं उनकी कभी इज्जत नहीं रखी गई और हर वक्त पूर्वोत्तर राज्यों को भारत से अलग थलग रखा गया। मुझे लगता है जब अटल जी प्रधानमंत्री बने तभी पहली बार पूर्वोत्तर राज्यों को भारत के साथ जोड़ा। और आज पूर्वोत्तर राज्यों में आप देखेंगे, जब मणिपुर में पहले आ, कानून नहीं था, वहाँ पे दिक्कत इतनी होती थी, वहाँ की महिलाओं को तकलीफ होती थी। कभी मुझे मुंबई में पता नहीं होता था मणिपुर में क्या हो रहा है। आज मणिपुर भारत का एक हिस्सा है, इसका गर्व भी होता है कि मणिपुर अच्छे रूप से काम कर रहा है। लेकिन पीछे का इतिहास मैं इसलिए कहना चाहती हूँ कि इतिहास ज़मीन से जुड़ा हुआ है, इतिहास इंटरनेशनल ताकतों से जुड़ा हुआ है, इतिहास वहाँ का समुदायों में लड़ाई कराने का भी इतिहास है। और वो इतिहास इसीलिए है क्योंकि डिवाइड एंड रूल जो एक कॉन्स्पिरेसी के रूप से कुछ यहाँ की हमारी पार्टियाँ कर रही है और कुछ इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी के रूप से इसको कर रही है, इससे मणिपुर जल रहा है। लेकिन जो कुछ है हमारी जिम्मेदारी है, भारतीय जनता पार्टी के संस्कार ही है जिम्मेदारी लेने के और जिम्मेदारी के रूप से उस बयान को आगे ले जाने के लिए। गृह मंत्री वहाँ पे गए, समुदायों से बात की और आप जब आप जानते होंगे, मतलब आप पत्रकार हैं, आपके पास इतना गाढ़ा अनुभव है, ये जो समाज है, मैं नाम इसलिए नहीं लेती क्योंकि एक समाज या दो समाज के हिसाब से हमें बात नहीं करें, हम सब भारतीय हैं। लेकिन इन दो समाजों की जो लड़ाई शुरू हुई, कोर्ट का जो फैसला हुआ जो हमारे हाथ में नहीं था। एक बार समाजों में जब एक प्रकार का गुस्सा निर्माण होता है, दुख इस बात का लगता है समाज में एक महिला करके कि हर वक्त पुरुषों की लड़ाइयों में सदियों से महिला एक पॉन करके या उसका एक आप शतरंज में जैसे हिस्सा करके आप उसको खेलते हैं, आप उसको क्यों ऐसा इस्तेमाल करते हैं महिलाओं को? तो ये एक सामाजिक मुद्दा भी है। लेकिन जब फिर से हम लॉ एंड ऑर्डर में वापस आते हैं तो बिल्कुल मणिपुर सरकार, समय क्यों लगा, चार से पाँच हज़ार एफ I Rs हैं आज मणिपुर में, इतनी सारी दिक्कतें हैं, किस समाज पे, किस महिलाओं पे किधर क्या अत्याचार हुए, किसके घर जले। मैं आपको इसलिए बताना चाहती हूँ क्योंकि जब 1992 में श्री कृष्ण आयोग की रिपोर्ट पे काम शुरू हुआ था, या कहीं पे भी दंगों का या जब समाजों में लड़ाइयों का जब काम शुरू होता है, उसमें बहुत सारी चीज़ों पे काम करना पड़ता है। हज़ारों रिपोर्ट्स निकलती हैं, हज़ारों एफआईआर होती है, आपको लोगों को, और आप जानते हैं कि मणिपुर का हिस्सा कैसे है, वो हिस्सा निचला भी हिस्सा है, आपको पहाड़ों पे भी जाना पड़ता है।
It becomes very difficult.
ठीक है, नहीं देखिए, इस पे कोर्ट की रूलिंग से हुआ, इस पे पूरी तरह मैं मैं ये बातें स्वीकार करने के लिए भी तैयार हूँ।
लेकिन मैं मैं बिल्कुल इसलिए मैं कह रही हूँ, मैं जिम्मेदाराना रूप से कह रही हूँ।
इसमें सच्चाई भी, ये भी सच है कि जिस तरीके से पिछले नौ साल में इस सरकार ने नॉर्थ ईस्ट के लोगों को मेन स्ट्रीम इंडिया के नज़दीक लाने की कोशिश की, वो भी दिखाई देता है। लेकिन आज विपक्ष ये कह रहा है कि ढाई साल, ढाई महीने में प्रधानमंत्री कभी नहीं बोले, प्रधानमंत्री वहां गए नहीं, एक ऑल पार्टी मीटिंग बुलाने में इतनी देर लगी। उनको आरोप यह है कि आपकी सरकार ने वो सजगता नहीं दिखाई।
नहीं, विपक्ष ने तो कभी नॉर्थ ईस्ट भारत को दिखाया नहीं, सबसे पहले ये एक बात है। ये कांग्रेस, मुझे दुख लगता है कि कांग्रेस ये विपक्ष है और जिस प्रकार से खेल अभी कांग्रेस खेल रहा है इसके बारे में ज़्यादा मैं बोलना नहीं चाहती। कांग्रेस, मैं कह रही हूँ, मणिपुर के लिए नहीं उनको तकलीफ हो रही है। जब तक उनके राजकुमार राहुल गांधी जब तक पार्लियामेंट में वापस नहीं आएंगे ना, ये पार्लियामेंट में भी चलने नहीं देंगे। आप इसके पीछे की कॉन्स्पिरेसी देखिए, फिर से एक बार कह रही हूँ, जो महिलाओं पे अत्याचार हुआ है जिम्मेदारी हमारी है। क्या हुआ क्या नहीं हुआ, अफसरों ने क्या किया, किसकी जिम्मेदारी थी, इनएफिशिएंसी थी या उसके पीछे की कॉन्स्पिरेसी थी, उसके लिए हमें पूरी तरह तैयार है और हम बिल्कुल निर्णय लेंगे।
सिर्फ अफसर क्यों, मुख्यमंत्री क्यों नहीं? ये मांगे मुख्यमंत्री को हटाएं।
देखिए, मैं आपको कह रही हूँ, जो निर्णय सरकार के बारे में जो लेना चाहिए पार्टी लेगी वो लेगी, लेकिन अभी इस्तीफा ज़रूरी है या किसी को पकड़ना ज़रूरी है, दिखाना ज़रूरी है कि law and order in Manipur is intact. हमारी मणिपुर की जनता सेफ है, सुरक्षित है, महिलाएं सुरक्षित है, ये हमारे लिए सबसे बड़ी प्रायोरिटी की बात है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।